कि हैलो एवरिवान कैसे हैं तो सर अभी ट्विल्थ पास होने के बाद अभी तो कॉलेज के हम नीट कह रहा हूं नीट का इतना जादा हाइप हुआ पड़ा है के हर नीज चैनल पर ही आ से पहले आपका स्लीबस मैं एक बार बता देता हूं क्या होगा इसके बाद मैं सेमेस्टर वन में आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा छोटी सी छोटी जानकारी बताएंगे कि एक्जाम में कैसे जाना होता है क्योंकि ट्वेल्थ और बीकॉं टोटली डिफ्रेंट इन सब्सक्राइब करो गए तो कितने पतर होंगे सर साथ पर होंगे जिसमें कुछ आपके कोर्स अबजेक्ट्ट्स का मतलब होता है यह आपको पढ़ना ही पढ़ना पड़ेगा इसमें कोई और बाकी के चार सब्सक्राइब में आपको खूब सारे option मिल जाते हैं अपने सुभीदा अनुसार आप उसको ले सकते हो और हर college के अंदर depend करता है कि वहां पर क्या subjects available है वो उसके according देते हैं तो सबसे पहला देखा जाए तो आपका business law बिल्कुल new subjects है जिसके अंदर मान के चलो आप एकदम नियू तो आपको यह पूरा का पूरा करना पड़ेगा और थोड़ा सा टफ है law सीख रहे हैं एकदम सब्जेक्ट है त्योरी का सब्जेक्ट है लेकिन मैं इतना बता दूँ आपको financial account आपने पहले जाना पहचाना है आपका वही यह यहां पर final account होगा लेकिन advance है यहां पर final account तो यह आपका पूरा practical सब्जेक्ट होने वाला है यह आपका बिजनस स्टडी है यह कौन सा है सर बिजनस स्टडी मैं यह बताने जा रहा हूं बीकॉम ओनर्स के लिए जिन बच्चों ने बीकॉम ओनर्स का सलेबस कराई यह क्या है बिजनस स्टडी इसके बाद आपको यहां पर बहुत सारे पूल दे देते हैं मतलब इन में से कोई एक सब्जेक्ट चूज कर सकते हो तो अब बच्चों के उपर है जायतर बच्चे बिजनस कम्मिकेशन ले लेते हैं तो यह चूज कर लेंगे तीसरे सब्जेक्ट में आप के साथ सब्जेक्ट से समेस्टर वन वालो अभी अगर इस चैनल पर आप नहीं होगे क्योंकि पहले तो नहीं पढ़े मैं अगर एज़ा बताओ तो काफे टाइम से सिर्फ बीकॉम के बच्चों को इस चैनल पर पढ़ाया भी जाता है और साथ के साथ सारी चीज़े कैसे कैसे चलने वाली है थाइंक्यू सो मच मिलते हैं नेक्स वीडियो में